आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
A voltmeter resistance 500 ohm is used to measure the EMF of, EMF of a cell of internal resistance 4 ohm. ये voltmeter है जिसका रेसिस्टेंस 500 है और एक सेल है जिसका इंटरनल रेसिस्टेंस 4 ओम है, तो वोल्टेज मेजर करने के लिए यूज़ कर रहे हैं वोल्ट voltmeter को, ठीक है। The percentage error in the reading of the voltmeter will be, तो परसेंटेज एरर पूछ रहा है कि voltmeter जो रीड किया उसमें कितना परसेंटेज एरर। अच्छा, एरर क्यों होगा देखते हैं, ठीक है। ये क्या है, एक EMF सेल है, ठीक है, इसका इंटरनल रेसिस्टेंस है, ठीक। ये हो गया पूरा बैटरी, ये है इसका ओम कितना, 4 ओम रेसिस्टेंस है, 4 ओम। इसके बाहर हम voltmeter लगाए हैं, ठीक है, बाहर voltmeter लगाए हैं, बाहर voltmeter इसके कितना है, 500 ओम है रेसिस्टेंस, ठीक है। तो हम लोग को क्या करना है, एरर निकालना। अगर, अगर इसका इंटरनल रेसिस्टेंस नहीं होता तो voltmeter क्या रीड करता, डायरेक्ट ई रीड करता, लेकिन इंटरनल रेसिस्टेंस के कारण इसमें जो करंट फ्लो होगा तो ए पॉइंट के दोनों के बीच में ये पोटेंशियल ड्रॉप कर दे रहा है, तो ई के, ई के बजाय कम रीड करेगा, यानी कि एरर हो रहा है ना। एक्चुअली हम लोग को ई रीड करना था, voltmeter से हमको ई चाहिए था, लेकिन ई इंटरनल रेसिस्टेंस के कारण इसे ई से कम रीड कर रहा है, तो, आ, आ, तो एरर हो रहा है, तो कितना, कितना परसेंटेज एरर हो जाए पूछ रहा है। तो क्या करेंगे, change in E upon percentage, percentage error, percentage error क्या होगा, डेल्टा ई अपॉन ई, ठीक, ये होगा। तो डेल्टा ई क्या होगा, फाइनल करें, फाइनल EMF, इसमें मान लेते हैं करंट आई फ्लो कर रहा, फाइनल कितना रीडिंग करेगा इसके बीच में, E minus I into R small R minus E, इतना रीड करना चाहिए था लेकिन इतना रीड कर रहा है बटा ई, ठीक है। तो ई ई कैंसिल हो जाएगा, minus I R by E, I कितना होगा, करंट कितना फ्लो करेगा, E upon total resistance 500 plus four, 500 plus four ये होगा, यानी कि ई अपॉन 504 ये करंट हो गया, ठीक। तो कितना होगा, मैग्नीट्यूड एरर हमेशा पॉजिटिव होता है, मैग्नीट्यूड में लेते हैं, ठीक, एरर हमेशा पॉजिटिव होता है, कितना होगा, E upon four zero four, five hundred four, R का वैल्यू फोर अपॉन, अपॉन कितना हो गया, ई, ई कट गया, यानी कि four upon five zero four, ठीक।
इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे क्योंकि परसेंटेज में पूछ रहा है, ठीक है। हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो परसेंटेज में आएगा। तो ये इसको डिफरेंशिएट, इसको हम डिवीजन डिवाइड कर ले पे सेवन नाइन थ्री आएगा, यानी कि जो कि अप्रॉक्सीमेट कितना है, अप्रॉक्सीमेट zero point eight percentage है। जीरो पॉइंट एट परसेंट कौन सा ऑप्शन होगा? Option C is our correct answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।